बोकारो में महिलाओं को अकेला पाकर चेन झपटने वाले झपटामार गिरोह के दो सदस्यों को police ने दबोच लिया है। गिरफ्तार अपराधियों के पास से police ने एक देसी कट्टा, जिंदा कारतूस, महिलाओं से झपटे हुए सोने के चेन और लूटे गए पल्सर बाइक भी बरामद किए हैं। एसपी के मुताबिक ये अपराधी बोकारो जिले के विभिन्न थाना क्षेत्रों में लूट, चेन छिनतई की घटना को अंजाम देते थे। ज्योति अग्रवाल हत्याकांड के फरार दो अभियुक्तों को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में जेल भेज दिया गया है। सरायकेला जिले के चांडिल अनुमंडल police पदाधिकारी कार्यालय में एसडीपीओ सुनील कुमार राजवाड़ा ने प्रेस वार्ता करते हुए बताया कि बीते 29 मार्च को कांदरबेड़ा और वेव इंटरनेशनल होटल के बीच NH 33 पर अज्ञात अभियुक्तों ने ज्योति अग्रवाल की गोली मारकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद police जांच पड़ताल ने शुरू किया और 1 अप्रैल को 3 अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया था। वहीं फरार चल रहे दो अभियुक्तों की गिरफ्तारी आज की गई है।
29 मार्च 2024 को वेव इंटरनेशनल और कांदरबेड़ा के बीच में ज्योति अग्रवाल का मर्डर हुआ था, जिसमें से 4 अभियुक्त, जिसमें ज्योति अग्रवाल के पति रवि अग्रवाल भी थे, है ना, उस मर्डर में इन्वॉल्व। उन लोगों को तो पहले रवि, पंकज, रोहित और मुकेश को ऑलरेडी गिरफ्तार करके भेज दिया गया था। इस कांड में बचे और 2 अभियुक्त विशाल और प्रकाश को भी गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसमें से ये देसी पिस्टल, मोबाइल ये सब जब्त हुआ है। और इसमें पता चला कि विशाल के द्वारा उनकी पत्नी का मर्डर किया गया।
कहाँ से गिरफ्तारी की गई?
ये गढ़केशना जंगल है, मंजगांव, पश्चिमी सिंहभूम से।
इस घटना में शामिल कोई और आरोपी है क्या सर इसमें? यही सब समाप्त।
अभी तक मुख्य रूप से यही लोग शामिल थे, जिन लोगों को, सभी लोगों को लगभग गिरफ्तार करके।
झरिया थाना अंतर्गत मानबाद स्थित श्याम साव के घर में चोरों ने नए तरीके से चोरी की घटना को अंजाम दिया है। चोरों ने घर में घुसकर घर के सदस्यों पर पहले स्प्रे मारकर उन्हें बेहोशी की हालत में लाया। इसके बाद लाखों के कीमती सामान, सोने के जेवर और नगद पर हाथ साफ कर लिए। मामले की जानकारी परिजनों ने स्थानीय police को दी है, जिसके बाद police पूरे मामले की छानबीन कर रही है।
हम लोग 2 बजे तक जगे हुए थे।
अच्छा, कैसे? ठीक है।
हाँ, उसके बाद जो हुआ, सुबह 6 बजे हम लोग का नींद खुला, देखिए बाहर सब लॉक है केवाड़ी।
हुँ।
भैया का भी केवाड़ी लॉक था, हम लोग का भी लॉक था, लेकिन हम लोग खिड़की खोल के फिर आए, रूम से बाहर निकले तो देखे सारा सामान बिखरा हुआ था।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, कि लमसम कितना का सामान चोरी हुआ होगा?
हाँ, 2.5 लाख का होगा सामान।
2.5 लाख
हाँ, लैपटॉप था, घड़ी था, नाक वाला था।
अच्छा, मतलब और?
हाँ, सोना का सामान में।
अच्छा सर।
और कैश भी था कुछ छुटपुट इधर उधर।
अच्छा, तो ये जो सोए हुए थे उनको ये इस रूम में पता कैसे नहीं चला?
हाँ, नहीं पता चला है। सुबह ही पता चला कि सुबह जब पूरा गला सूखने लगा ना तब उठे, तब देखे पूरा सामान बिखरा हुआ, तब पता चला। फिर बाहर से देख रहे दोनों तरफ लॉक है, तब हम लोग को आवाज दी।
भूमाफियाओं द्वारा जमीन विवाद को लेकर दंपति पर धारदार हथियारों से हमला कर दिया गया। यह मामला बालीडीह थाना क्षेत्र के करहरिया गांव की बताई जा रही है। घटना में हरेंद्र प्रसाद दास और उनकी पत्नी रीता देवी गंभीर रूप से घायल हो गई हैं, जिन्हें सदर अस्पताल बोकारो में इलाज के लिए भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि जख्मी दंपति बुधवार की रात विवादित जमीन पर बैठे हुए थे, तभी 6 की संख्या में नकाबपोश अपराधियों ने दंपति पर धारदार हथियार से हमला बोला। घटना में दंपति गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। वहीं बालीडीह थाना प्रभारी ने कहा है कि police पूरे मामले की पड़ताल कर रही है।
जमीन हम लोग का सरकार द्वारा दिया गया, सरकारी बंदोबस्ती दिया गया। इस जमीन को लोग बेचना चाहता है कब्जा करके। जिस 2 एकड़ 95 डिसमिल
फिर ये मारपीट कौन किया?
मारपीट किया है। जो हमारे गांव का दलाल है वो गुंडा बुला के मारपीट किया है, जो हमारे गांव का ही है। वो लोग का, हाँ, सबको जानते हैं।
मारपीट हुआ था इन लोगों को जमीन के मामला को लेकर के रात में।
किस जगह मारपीट हुआ था?
गांव का नाम करहरिया है, बालडी थाना अंतर्गत।
किस कारण मारपीट हुआ था?
इन लोगों का पता चला है कि जमीन का विवाद इन लोग चल रहा है। 144 और 107 की कार्रवाई की गई है इन लोगों के दोनों के पक्षों के बीच में, और रात में मारपीट की घटना घटने की सूचना मिली थी।
कौन कौन है मारने वाला में?
वो अभी आवेदन हम लोगों को नहीं मिला है, वो आगे देख रहे हैं हम लोग, जो आवेदन मिलता है उनमें क्या इन लोग।
सरायकेला जिले में आगामी Lok Sabha चुनाव को लेकर आबकारी विभाग रेस है। जिला आबकारी विभाग की टीम ने जिले के अलग अलग थाना क्षेत्रों में छापेमारी करते हुए सैकड़ों लीटर नकली अंग्रेजी, विदेशी और देसी शराब बरामद किए हैं। साथ ही 3 कारोबारियों को भी गिरफ्तार किया गया है। जानकारी देते हुए उत्पाद अधीक्षक विमल लकड़ा ने बताया कि चुनाव आयोग के निर्देश पर उत्पाद विभाग लगातार अलर्ट मोड में है। इसी कड़ी में गम्हरिया थाना अंतर्गत गांडे डुंगरी गांव से 2120 लीटर विदेशी शराब, 600 लीटर स्प्रिट, 250 लीटर अवैध चुलाई शराब बरामद कर ये पूरी कार्रवाई की गई है।
Lok Sabha चुनाव 2024 के मद्देनज़र लगातार छापामारी का कार्य किया जा रहा है। इसी क्रम में कल दिनांक 3/4/2024 को EIB अधीक्षक उत्पाद EIB कोषांग मुख्यालय के पर्यवेक्षण में छापामारी की गई है।
जिसमें पहला छापामारी हुआ है ईचागढ़ में, ग्राम अगसिया, थाना ईचागढ़ के अंतर्गत, जहां से 190 लीटर अवैध विदेशी शराब जब्त किया गया है और वहां से एक व्यक्ति की गिरफ्तारी हुई है। और दूसरा बड़ा छापामारी हुआ है ग्राम गांडे डुंगरी, जो है गम्हरिया थाना अंतर्गत। ये गम्हरिया थाना के सहयोग से छापामारी हुई है, जिसमें जब्त प्रदर्श की मात्रा है अवैध विदेशी शराब लगभग 2120 लीटर, 600 लीटर स्पिरिट, 250 लीटर अवैध चुलाई शराब और 10,000 केजी लगभग जावा महुआ विनष्ट किया गया। और इसी के साथ साथ काफ़ी मात्रा में वहाँ से लेबल और स्टिकर लगभग 1000 पीस और ढक्कन लगभग।
शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव संपन्न कराने के लिए धनबाद उपायुक्त माधवी मिश्रा ने मीडिया कर्मियों के साथ बैठक की और निर्वाचन आयोग द्वारा मीडिया कवरेज के लिए जारी गाइडलाइन की जानकारी देते हुए मीडिया कर्मियों को बताया कि किसी भी स्थिति में पेड न्यूज अथवा फेक न्यूज का प्रसारण ना हो, इसका ख्याल रखा जाए। जब तक पुष्टि न हो ऐसी कोई खबर प्रसारित ना की जाए, चलाई ना जाए जिससे आदर्श आचार संहिता का उल्लंघन होता हो। ऐसे मीडिया संस्थान जो पेड न्यूज और फेक न्यूज प्रसारित करेंगे उनके लिए शो कॉज भी जारी किया जाएगा और कार्रवाई भी हो सकती है।
आज सभी इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया के साथ हम लोगों ने बैठक करी, जिसमें पेड न्यूज़ और फेक न्यूज़ इसके बारे में लोगों को जागरूक किया है। उनको ये बताया गया है कि कोई भी एडवर्टीजमेंट से पहले pre certification from the MCMC committee वो लेना आवश्यक होगा। इसके साथ ही साथ पेड न्यूज़ और फेक न्यूज़ को लेकर भी चुनाव आयोग बहुत सतर्क है। तो मीडिया हाउसेस से ये अनुरोध है कि पेड न्यूज़ का बिल्कुल भी पब्लिकेशन ना करें और फेक न्यूज़ खास तौर से अगर वो EVM, VVPAT या इंडेलिबल इंक या आदर्श आचार संहिता या लॉ एंड ऑर्डर को लेकर के अगर पब्लिश करी जाएगी तो उसका भी चुनाव आयोग संज्ञान लेगा। उल्लंघन में डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के उल्लंघन के डिफरेंट पनिशमेंट्स हैं। अगर प्री सर्टिफिकेशन या पेड न्यूज़ या फेक न्यूज़ इनमें से किसी भी चीज़ का उल्लंघन किया जाएगा तो आपी एक्ट के तहत इक्विपमेंट भी सीज़ किया जा सकता है, सज़ा भी हो सकती है, जुर्माना भी हो सकता है। तो इसीलिए एक बार फिर मीडिया हाउसेस से हम लोगों ने अनुरोध किया है कि चुनाव आयोग की जो भी दिशा निर्देश हैं उसका अनुपालन सुनिश्चित किया।
Lok Sabha चुनाव को लेकर देश में आदर्श आचार संहिता लागू है। इस दौरान कई तरह की पाबंदियां भी लागू की गई हैं। 50,000 रुपए से ज्यादा कैश लेने जाने के लिए अनुमति जरूरी है। इसी क्रम में गिरिडीह में बुधवार देर रात तलाशी अभियान के दौरान जिला प्रशासन और एसटीएफ को बड़ी सफलता मिली। एसटीएफ और जिला प्रशासन की साझा टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए एक प्राइवेट यात्री बस की तलाशी के दौरान 1.09 करोड़ रुपए कैश जब्त किए हैं।
आपके बच्चों के स्वर्गीय और उज्जवल भविष्य के लिए हम हैं हमेशा तत्पर। हम हैं Guru Gobind Singh Public School, College of Engineering and Management, approved by AICTE and affiliated by Jharkhand University of Technology, Ranchi. हमारा उद्देश्य स्टूडेंट्स को वर्ल्ड क्लास एजुकेशन के साथ टेक्नोलॉजी मैनेजमेंट के फील्ड में पेपर ट्रेनिंग और रिसर्च के अवसर मुहैया कराना। हमारा mission एस्पायरिंग टेक्नोलॉजिस्ट और एंटरप्रेन्योर्स को उनकी मंजिल तक पहुंचाना है। इसके लिए हमारे पास है बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर और मार्गदर्शन के लिए क्वालिफाइड फैकल्टी। जब अपने राज्य झारखंड और अपने शहर बोकारो में मिल रहा है वर्ल्ड क्लास एजुकेशन, तो फिर कहीं और क्यों जाना। आप पधारे, हम हैं आपके स्वागत को तैयार, करेंगे आपके सपनों को साकार।